नमस्कार, बहुत स्वागत है ज्योतिष दिशा सत्य की राह में जुड़ गया आपके साथ आपका santosh santoshi. आज का दिन सोमवार का दिन, सप्ताह का आरंभ। 9 जनवरी आपके लिए कैसा खास बीतने वाला है, पूरी जानकारी लेकर के उपस्थित हूं। मेष से लेकर मीन तक दिन बेहतर बीते, इसके लिए प्रयोग भी हम आपको बताएंगे। बने रहे हमारे साथ। लेकिन भाग्य परिवर्तन सत्र में हिस्सा लेने का अवसर अब कम है आपके पास। अगर आप विचार कर रहे हैं तो देर मत करिएगा, जल्दी से अपना रजिस्ट्रेशन आरंभ कर दीजिए और फटाफट करवाइए। खास तौर पे उनके लिए जिनके बच्चे विवाह योग्य हैं लेकिन विवाह नहीं हो रहा है, अथवा जिनके बच्चे शिक्षा ले रहे हैं लेकिन उसमें कुछ अवरोध और रुकावट आ रहा है। ऐसे लोगों के लिए यह भाग्य परिवर्तन सत्र एक बड़ा सत्र है, एक बड़ा लाभ का विषय है। आइए शुरुआत करते हैं आज के ज्योतिष दिशा का।
नक्षत्र 27 मीडिया की अद्भुत प्रस्तुति ज्योतिष दिशा, सत्य की राह।
सबसे पहले जानते हैं aaj ka panchang. माघ कृष्ण द्वितीया तिथि है, सुबह नौ बजकर उनतालीस मिनट तक। इसके बाद तृतीया तिथि का उदय हो जाएगा। नौ उनतालीस, नाइन थर्टी नाइन तक द्वितीया है। चंद्रमा आज कर्क राशि में, नक्षत्र रहेगा आश्लेषा। यह बुध का नक्षत्र होता है, अर्थात आज जो बच्चे जन्म लेंगे वह बुध की दशा में जन्म लेंगे। और योग रहेगा विष्कंभ सुबह दस बजकर तीस मिनट तक, इसके बाद प्रीति। तदनुसार दिनांक 9 जनवरी दिन सोमवार। राहुकाल सुबह साढ़े सात से नौ और गुलिक काल दोपहर डेढ़ से तीन। जैसा कि आप लोग को विदित है, राहुकाल अशुभ समय होता है जब नए और शुभ काम के लिए शास्त्र मना करते हैं, लेकिन गुलिक काल का समय बहुत शुभ होता है, अर्थात इसमें आप कोई भी नया और शुभ काम कर सकते हैं। आइए अब आगे बढ़ते हैं और अब जान लेते हैं आज के पूरे दिन का हाल, आज की दिव्य भविष्यवाणी। मेष राशि, शिक्षा के लिए आज किसी मित्र की मदद से कदम बढ़ाएंगे और यह कदम आपके लिए बेहद कल्याणप्रद रहेगा। व्यापारिक दृष्टिकोण से समय देखा जाए तो थोड़ा सा टफ है, बिजनेस में उठापटक है, थोड़ा तनाव भी होगा, बिजनेस में रिस्क लेना भारी पड़ेगा। मेष राशि वालों को 9 जनवरी के दिन प्राइवेट सेक्टर में अगर जॉब करते हैं तो नौकरी में बने रहने के लिए बॉस की हाँ में हाँ मिलाना पड़ेगा। सरकारी क्षेत्र की स्थिति में सुधार है, गवर्नमेंट सेक्टर वालों को आज विशेष लाभ मिलेगा, समय आपके अनुकूल रहेगा।
प्राइवेट सेक्टर में कुछ बड़ा करने की चाह पूरी करेंगे। सरकारी क्षेत्र में तनाव बढ़ रहा है। दाम्पत्य जीवन बहुत अच्छा है, पत्नी और बच्चों के बीच तालमेल अच्छा रहेगा। लव लाइफ मेष राशि थोड़ा सा उठापटक है, दोपहर के बाद विवाह की चर्चा की जा सकती है। स्वास्थ्य के मामले में कमर दर्द, आंख और किडनी की समस्या हो सकती है। प्रयोग के तौर पर आज मेष राशि वालों को मां दुर्गा को प्रणाम करके सिंदूर का तिलक अपने कंठ पर लगाना शुभ होगा। शुभ रंग आपके लिए आज पीला, भाग्य प्रतिशत 69, उनहत्तर। वृषभ राशि, दिनांक 9 जनवरी, शिक्षा में कुछ उठापटक के साथ स्थितियां आपके अनुसार हैं, पढ़ाई अच्छी हो रही है। व्यापारिक दृष्टिकोण से देखा जाए तो समय बहुत अनुकूल है, लेकिन इसे लेकर आपको आगे कदम बढ़ाना होगा। प्राइवेट सेक्टर आपके लिए बहुत अच्छा रहेगा। प्राइवेट सेक्टर में किसी तरह की समस्या नहीं आएगी। सरकारी क्षेत्र की स्थिति को सुधारने का प्रयास करें। गवर्नमेंट सेक्टर आपके लिए अनुकूल हो जाएगा अगर आप चाहते हैं सुधारना। दाम्पत्य जीवन में पत्नी के साथ तालमेल बिठाने का प्रयास तेज करना पड़ेगा। कुछ उठापटक बना हुआ है। लव लाइफ बहुत अनुकूल है, यहाँ पर किसी तरह की समस्या नहीं आएगी। स्वास्थ्य के मामले में बैक की प्रॉब्लम, किडनी और आंख की समस्या हो सकती है। आज प्रयोग के तौर पर वृषभ राशि वालों को भगवान गणेश का ध्यान करना है। ओम गं गणपतये नमः, तीन बार इस मंत्र का जाप करिएगा। शुभ रंग आपके लिए आज नीला, भाग्य प्रतिशत 54, चौवन। मिथुन राशि, दिनांक 9 जनवरी, दिन सोमवार। शिक्षा में आज कुछ बड़ा सुधार हो रहा है। व्यापार में उठापटक है, बिजनेस की स्थिति ठीक नहीं है। प्राइवेट सेक्टर आपके लिए कुछ बड़ा फैसला दे रहा है। प्राइवेट सेक्टर में चिंताओं से बाहर निकल रहे हैं। सरकारी क्षेत्र की स्थिति को सुधारने का प्रयास करें। दाम्पत्य जीवन बहुत अच्छा है आज। पत्नी के साथ आज कहीं घूमने टहलने का कार्यक्रम बनेगा। लव लाइफ कुछ मुश्किलों के साथ कदम बढ़ा रहा है। स्वास्थ्य के मामले में मिथुन राशि वालों को आज माइग्रेन और हार्ट की प्रॉब्लम हो सकती है। प्रयोग के तौर पर भगवान शिव के मंदिर में जाएं, शिवलिंग पर कच्चे दूध का अभिषेक करें। शुभ रंग आपके लिए काला, भाग्य प्रतिशत 55। कर्क राशि, दिन अच्छा है, रुके कार्य गतिमान हो रहे हैं, पढ़ाई खूब अच्छी चलेगी, शिक्षा में किसी तरह का दोष नहीं है। व्यापार भी अनुकूल है, बिजनेस में अवसर अच्छे मिल रहे हैं। प्राइवेट सेक्टर में कुछ चिंताएं बढ़ रही हैं, प्राइवेट सेक्टर वालों को सतर्क रहने की आवश्यकता है। सरकारी क्षेत्र को सुधारने का प्रयास करें। दाम्पत्य जीवन बहुत अच्छा है, पत्नी के साथ अच्छा समय बीतेगा, सपोर्ट मिलेगा, लेकिन लव लाइफ थोड़ा सा तनाव दे सकता है, यहाँ पर आपको सजग रहने की आवश्यकता है। स्वास्थ्य के मामले में माइग्रेन, आंख और बैक की प्रॉब्लम हो सकती है। प्रयोग के तौर पर मां दुर्गा को प्रणाम करते हुए कर्क राशि वालों को आज ओम दुम दुर्गायै नमः का 11 बार जाप करना है। शुभ रंग आपके लिए लाल, भाग्य प्रतिशत चौवन, फिफ्टी फोर।
सिंह राशि, दिन आपके लिए बहुत अच्छा है, लेकिन थोड़ा सा बाहरी लोगों से सावधान रहिएगा, क्योंकि कर्क का चंद्रमा, आश्लेषा का चंद्रमा बहुत उत्तम नहीं है सिंह राशि वालों के लिए। अनावश्यक अपव्यय बढ़ाता है। आज का दिन आपके लिए थोड़ा सा सावधान रहना है। अगर आपकी राशि सिंह है तो आपको आज बाहरी लोगों से सावधान रहना है। पढ़ाई लेकिन ठीक चल रही है, शिक्षा में किसी तरह का दोष नहीं है, व्यापार में आई बाधाएं दूर होंगी। प्राइवेट सेक्टर आपके लिए नए रास्ते खोल रहा है, चिंताओं से बाहर निकालेगा। सरकारी क्षेत्र की स्थिति को सुधारने का प्रयास करें। दाम्पत्य जीवन आपका अच्छा है, पत्नी और बच्चों के बीच तालमेल बहुत अच्छा रहेगा। लव लाइफ आप पर आज मेहरबान है। स्वास्थ्य के मामले में आज का दिन आंख और बैक की प्रॉब्लम हो सकती है। प्रयोग के तौर पर अगर आपकी राशि सिंह है तो आज उपाय के तौर पर किसी ज़रूरतमंद को मौसमी फल देना शुभ होगा। शुभ रंग आपके लिए आज पीला, भाग्य प्रतिशत 64, चौंसठ। कन्या राशि, दिनांक 9 जनवरी दिन सोमवार, कन्या राशि वालों के लिए पढ़ाई पर आज थोड़ा सा ध्यान देना होगा। शिक्षा में कुछ सावधानी के साथ कदम बढ़ाइए। व्यापार अच्छा है, बिजनेस में कोई रुकावट नहीं है। बाहर अर्थात विदेश से भी कुछ बिजनेस शुरू हो सकता है। प्राइवेट सेक्टर आपके लिए अच्छे फल दे रहा है। प्राइवेट सेक्टर में चिंताओं से बाहर निकलेंगे। सरकारी क्षेत्र की स्थिति में सुधार होगा। दाम्पत्य जीवन अच्छा है, पत्नी के साथ बहुत बेहतर रहेगा। लव लाइफ में कुछ मुश्किलें आ सकती हैं। स्वास्थ्य के मामले में उठापटक रहेगा। जुकाम खांसी की शिकायत रहेगी। आज कन्या राशि वालों को प्रयोग क्या करना चाहिए? कच्चे चावल का दान आज करना है। किसी मंदिर में कर देंगे तो और भी अच्छा रहेगा। शुभ रंग आपके लिए सफेद, भाग्य प्रतिशत 61, इकसठ। तुला राशि, दिनांक 9 जनवरी, पढ़ाई आज बेहतरीन है, खूब मन लगाएंगे। सर्दियों का मौसम है, खूब मन लगाकर पढ़ाई हो रही है। व्यापार में किसी तरह की दिक्कत नहीं है, बिजनेस आपका अच्छा चल रहा है। बिजनेस की स्थिति को सुधारने का प्रयास सफल होगा। प्राइवेट सेक्टर में आज कुछ मुश्किलें आ रही हैं। प्राइवेट सेक्टर में चिंताओं से बाहर निकल सकते हैं। इन मुश्किलों से अगर आप बाहर निकलते हैं, सरकारी क्षेत्र में बहुत अच्छा समय है। गवर्नमेंट सेक्टर हर कदम पर शुभता दे रहा है। दाम्पत्य जीवन अच्छा है, बच्चों का साथ है। लव लाइफ में किसी तरह की समस्या नहीं आएगी। स्वास्थ्य के मामले में बैक की प्रॉब्लम, आंख और किडनी की समस्या है। प्रयोग के तौर पर दाहिनी हथेली पर सामान्य जल लेकर अपने ऊपर छिड़काव कर लीजिएगा। क्या नहीं करना है, आज जल्दीबाजी में कोई फैसला नहीं करना है। शुभ रंग आपके लिए आज ग्रे, भाग्य प्रतिशत 69।
वृश्चिक राशि, 9 जनवरी, पढ़ाई खूब दबा के कर रहे हैं, शिक्षा में कोई दोष नहीं है। व्यापार भी अच्छा चल रहा है, मौसम के साथ कदम बढ़ा रहे हैं, बिजनेस में अवसर अच्छे दे रहा है। प्राइवेट सेक्टर आपके लिए बहुत दिव्य फल दे रहा है। सरकारी क्षेत्र की स्थिति में सुधार है। दाम्पत्य जीवन बहुत अच्छा है, पत्नी के साथ अच्छा समय बीतेगा, सपोर्ट मिलेगा। लव लाइफ को लेकर सजग रहिएगा। स्वास्थ्य के मामले में आंख, बैक की प्रॉब्लम और लीवर की प्रॉब्लम हो सकती है। प्रयोग के तौर पर दाहिनी हथेली पर गुलाब जल लेकर तुलसी के नीचे डाल दीजिएगा। शुभ रंग आपके लिए आज केसरिया, भाग्य प्रतिशत 53। धनु राशि, दिन अच्छा है, पढ़ाई में अवसर मिल रहे हैं, इसका लाभ भी होगा। व्यापार अच्छा चलेगा, बिजनेस में किसी तरह की दिक्कत नहीं है। प्राइवेट सेक्टर में आपके लिए कुछ बड़ा फैसला होने जा रहा है। सरकारी क्षेत्र की स्थिति को सुधार लाइए। दाम्पत्य जीवन अच्छा है, बच्चों का साथ है। लव लाइफ में कुछ मुश्किलें अचानक से आ सकती हैं। स्वास्थ्य के मामले में आज का दिन खांसी जुकाम की शिकायत दिखाता है। प्रयोग क्या करना चाहिए? प्रयोग के तौर पर किसी ज़रूरतमंद को कुछ खाने के लिए देना शुभ होगा। धनुराशि वालों के लिए शुभ रंग आज पीला, भाग्य प्रतिशत 50। मकर राशि, मामला आपके हाथ में है, पढ़ाई खूब अच्छी करेंगे, शिक्षा में किसी तरह का दोष नहीं है। व्यापार अच्छा चल रहा है, बिजनेस में अवसर अच्छे मिल रहे हैं। प्राइवेट सेक्टर आपके लिए कुछ बड़ा फैसला दे रहा है। सरकारी क्षेत्र की स्थिति को लेकर के सजग रहिए। दाम्पत्य जीवन अच्छा है, पत्नी का साथ है। लव लाइफ में कुछ मुश्किलें आ रही हैं। स्वास्थ्य के मामले में पेट और किडनी की समस्या रहेगी। प्रयोग के तौर पर माँ गायत्री का ध्यान करें। ओम भूर्भुवः स्वः तत्सवितुर्वरेण्यं भर्गो देवस्य धीमहि धियो यो नः प्रचोदयात्। शुभ रंग आपके लिए आज नीला, भाग्य प्रतिशत 50। कुंभ राशि, क्रोध पर अंकुश रखिए, पढ़ाई में ध्यान दीजिए, शिक्षा को सुधार में लाने की आवश्यकता है। व्यापार अच्छा है, बिजनेस में किसी तरह की दिक्कत नहीं है। प्राइवेट सेक्टर आपके लिए बड़ा फैसला देगा। प्राइवेट सेक्टर में समस्याओं से बाहर निकलेंगे। सरकारी क्षेत्र की स्थिति में कुछ अच्छा होगा। दाम्पत्य जीवन अच्छा है, बच्चों का साथ है। लव लाइफ में मुश्किलें आ सकती हैं। स्वास्थ्य के मामले में आंख और बैक की प्रॉब्लम रहेगी। क्या उपाय करना चाहिए? आज का दिन बेहतर करने के लिए कुंभ राशि वालों के लिए माँ दुर्गा को आज एक लाल पुष्प अर्पित कर दीजिएगा। शुभ रंग आपके लिए आज लाल ही है। भाग्य प्रतिशत 67।
अंतिम राशि मीन। शिक्षा में खूब कुछ बड़ा हो रहा है, व्यापार भी अच्छा चल रहा है, अवसर अच्छे मिल रहे हैं, बिजनेस में लाभ हर कदम पर होगा। प्राइवेट सेक्टर आपके लिए अच्छा फल देगा, प्राइवेट सेक्टर में किसी तरह की चिंता नहीं है। सरकारी क्षेत्र में सुधार होगा। दाम्पत्य जीवन आपके लिए बहुत शुभ स्थिति में है। लव लाइफ में कुछ मुश्किलें हैं लेकिन उसको सुधारा जा सकता है। स्वास्थ्य के मामले में आंख की समस्या बनी है। मीन राशि वालों को प्रयोग के तौर पर आज भगवान विष्णु को पीला पुष्प अर्पित करिएगा। शुभ रंग आपके लिए आज ग्रे, भाग्य प्रतिशत 60। ये तो रहा राशियों का हाल, लेकिन एक बार जानकारी ये दे दें कि आप हमसे लगातार गाजियाबाद में मुलाकात कर सकते हैं। अगर आप मिलना चाहते हैं तो तुरंत समय ले लीजिएगा। आगे बढ़ते हैं और अब जान लेते हैं आज का दिव्य सक्सेस की। एक रुपए का सिक्का अपने सर से 3 बार उल्टा वार कर किसी पौधे के नीचे रख दीजिए, लाभ होगा। आगे बढ़ेंगे आज की क्या लकी अक्षर की तरफ। मेष राशि, म अक्षर वृषभ, फ मिथुन, द अक्षर कर्क, ध सिंह, च अक्षर कन्या, प तुला, म अक्षर वृश्चिक, ध धनु, थ अक्षर मकर, क कुंभ, व अक्षर मीन, ह। नोट करें एक सादे चौकोर कागज पर और अपने पास रख लीजिए। चलते चलते जानकारी 9 जनवरी को पैदा हुए लोगों के एक दिव्य उपाय की। अगर आप 9 जनवरी को पैदा हुए हैं तो आपके लिए 3 पीपल के पौधे अपने घर से पश्चिम दिशा की तरफ किसी पब्लिक प्लेस पर, हॉस्पिटल, स्कूल, कॉलेज कहीं पर भी लगा दीजिए। उसके कैंपस में देखभाल करें या करवाएं। अब जिसका आज मैरिज एनिवर्सरी है उसके लिए 2 बच्चों को दूध का दान करके नमक का दान किसी सफाई कर्मचारी को कर दीजिए। आज के लिए इतना ही। हमें अनुमति दीजिएगा, अपना खूब ख्याल रखें और भाग्य परिवर्तन सत्र में हिस्सा लेने के लिए जल्दी से अपनी रजिस्ट्रेशन करवा लें। नमस्कार।
आचार्य विश्व प्रसिद्ध ज्योतिषाचार्य santoshsantoshi जी ने अपने तेरह वर्षों के कठोर रिसर्च के बाद आप सबके खुशहाल जीवन के लिए लाए हैं एक अनमोल उपहार, ग्रहदीप। समस्त प्रकृति की शक्ति को अपने अंदर समेटे ये ग्रहदीप आप सबके जीवन में पूरी तरह से खुशियां ला सकता है। कैसी भी दशा, कैसा भी ग्रहों का हो दुष्प्रभाव, बस एक ग्रहदीप आपके जीवन को भर देगा खुशियों से। हर समस्या के लिए अलग-अलग ग्रहदीप, जैसे नौकरी के लिए सूर्य ग्रहदीप, व्यापार के लिए बुध ग्रहदीप, संतान के लिए संतान गोपाल, धन हेतु महालक्ष्मी, कर्ज कोर्ट विवाद, मंगल ग्रह दीप, मॉडलिंग और एक्ट्रेस बनने के लिए शुक्र ग्रह दीप। तो अगर आपको भी खुशियों की चाह है, मंगवाइए अपना खास ग्रह दीप। दीप एक, खुशियां अनेक।